नमस्कार मेरे किचन में आप सब का स्वागत है आप सब कैसे हैं I hope कि आप सब अच्छे होंगे आज मैं बच्चों के मन पसंद रेसिपी लेकर आई हूँ लेमन राइस बच्चों को यह बहुत ही पसंद आती है यह रेसिपी में बचेवे चावल से बना रहे हूं तो इसको ब जैसे yooly कायारी मुमफली काच्ची मुमफली ही और यह झानिया के पत्तेह तर्के के लिया है कुछ विर अर्यारी मिर्चस कमच घट कर लिया इस ततरह से ऑफी मैंले एक चोटी चमच हल्दी पैडा एक चोटी चमच नमक और आध्स निभूलिया तो चलिए यह देखे मेरी दिन के बचेवे चावल थे इसी का मैं बनाऊगी लेमन राइस तो चलिए एक पैन लख रहते हैं इसमें डालेंगे तील और जब तेल गरम हो जाए तो इसमें डालेंगे मुंफली दाने और इसको अच्छी तरह से रोस्ट कर लेंगे और जब यह प्लेट में निकालेंगे फिर इसके बाद में इसके छिलके उतार लेंगे तो देखे रोस्ट हो गए अब इसी तेल पे हम डालेंगे सरसों के दाने और जब यह अच्छी तरह से चटक जाएं तो फिर इसमें हम डालेंगे चैना और उरत दाल और इसको भी हम 2-3 सेकंड के रहे हम हरी मिर्च को हम 2-3 सेकंड के लिए अब डालेंगे हम 1-2-3 के लिए अब डालएंगे उनले काफी समय से कुछ लोग मुझे कह रहे थे कि आप बिना लसन प्याज के कुछ ऐसी रैसिपी बनाई है तो मैंने सोचा चलो क्यों ना मैं लेवन गाईज बना के आपको बता हूं अब चले मिक्स हो गए चाबल तेल में और अब डाल देंगे इस पर हल्दी और नमक और हल्दी विल्ऴ के सब चलो उतार लिए तो तो देखेव आपको थोड़ा सा घ्रटा कम लगे तो इसका निवे और पड़ा सकते आप इसमें तो देखें नीबू भी मैंने डाल दिया है और यह बहुत अच्छा लग रा काने में बहुत अच्छा लगता देखने में भीपध यह मेरे सर्विंग बॉल में निकाल लिये है लेमन राइस और इसको आप मुंफली के दाने से और हरी पती से गार्निश करके खाईए बहुत ही अच्छा लगता है और इसको बनाने के बच्चे तो बहुत खुश हो जाएंगे तो अगर मेरी यह रेसिपी अगर आपको तो चलिए आप मैं मिलती हूं किसी नई रेसिपी के साथ तब तक आप अपना ख्याल रखें सुरक्षित रहें और वैक्सिन जरूर लगाएं नमस्कार दोस्तों